लूका 18 अध्याय और 9 से लेकर 14 आयत तक हमारे साथ देखिए। दो लोग जब प्रार्थना करने के लिए, जैसे मंदिर में अभी आप प्रार्थना करने के लिए यहाँ बैठे तो प्रार्थना कर रहे हैं, पर उनके प्रार्थना करने का जो आइडिया है वो दोनों का भिन्न है। जरा समझिएगा क्या लिखा है वहां पर। दो मनुष्य मंदिर में प्रार्थना करने के लिए गए, तो वहां पर भी मंदिर में प्रार्थना करने के लिए लोग गए और लिखा है एक फरीसी था और दूसरा चुंगी लेने वाला। एक फरीसी था, दूसरा, दो लोग ध्यान से समझिए प्रार्थना करने के लिए गए, पर अब क्या हुआ? फरीसी पहले बार प्रार्थना करता है और फरीसी जब प्रार्थना करता है तो लिखा है कि फरीसी खड़ा होकर अपने मन में प्रार्थना करने लगा, हे परमेश्वर मैं तेरा धन्यवाद करता हूं, मैं और मनुष्यों की नाई अंधेर करने वाला, अन्यायी, व्यभिचारी नहीं हूं और ना इस चुंगी लेने वाले के समान हूं। उनके बगल और कौन खड़ा था भाई? एक चुंगी लेने वाला खड़ा था और कह रहा है कि मैं इस चुंगी लेने वाले के समान नहीं हूं, ऐसा प्रार्थना कर रहा था। आगे दिखाइए, मैं सप्ताह में दो बार उपवास रखता हूं। कौन बता रहा है? फरीसी बता रहा है, मैं सप्ताह में दो बार फास्टिंग रखता हूं, दो बार उपवास रखता हूं प्रभु जी, और मैं अपनी सब कमाई का दशवांश भी देता हूं। हाँ, ऐसा किससे बता रहा है? वो प्रभु से बता रहा है मंदिर में। और उसके बाद देखिएगा, परंतु चुंगी लेने वाले, जब चुंगी लेने वाले की बारी आती है तो जब वो प्रार्थना करना शुरू करता है, दोनों को प्रार्थना करने का आइडिया देखना है। जब वो प्रार्थना करना शुरू करता है तो लिखा है चुंगी लेने वाले ने दूर खड़े होकर, मंदिर में नहीं गया बल्कि दूर खड़े होकर के स्वर्ग की ओर आंखें उठाना भी ना चाहा, वरन अपनी छाती पीट पीट कर कहा, हे परमेश्वर मुझ पापी पर दया कर। क्या कहा? मुझ पापी पर। इस अब देखिएगा, पढ़िएगा, परंतु मैं तुमसे कहता हूं, प्रभु कह रहे हैं, मैं तुमसे कहता हूं दूसरा नहीं, परंतु यही मनुष्य धर्मी ठहराया जा करके अपने घर गया, क्योंकि जो कोई अपने आप को बड़ा बनाएगा वह छोटा किया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा। हालेलुया। देखिए, आप आ रहे हो, आपके परिवार के साथ कोई और भी आ रहा है, आपके, आपके पड़ोसी भी आ रहे हैं प्रेयर करने के लिए। आप दो लोग मंदिर में प्रेयर करने के लिए बैठे गए हो। अब आप कैसे प्रार्थना कर रहे हो, अगला आदमी कैसे प्रार्थना कर रहा है। अगला आदमी कह रहा है प्रभु ध्यान देना, मैंने कितना किराया खर्चा करके इधर आया हूं, होश में ध्यान देना प्रभु, नहीं तो मिल लूंगा आपसे। ओ प्रभु ध्यान देना, मैं अपना घर छोड़कर इधर आया हूं, ध्यान देना प्रभु, अभी मैं 21 दिन से प्रभु तेरे साथ उपवास था, कुछ गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, होश में प्रभु। ऐसा करके फिर प्रभु मैं तेरे लिए ऐसा करता हूं, मैं तेरे लिए ऐसा करता हूं, मैं तेरे लिए ऐसा करता हूं, ये मैं करता हूं, ये मैं करता हूं, ये मैं करता हूं, ये मैं करता हूं, आमीन। चला गया।
उसकी प्रार्थना बता रहा हूं, आमीन, हो गया प्रार्थना। अगला आदमी करके आ रहा है, अगला आदमी क्या बोल रहा है? अगला आदमी दूर ही खड़े होकर कहा, हे प्रभु मुझ पापी पर दया कर। वो अपने पाप का प्रायश्चित किया। अगला आदमी अपनी क्वालिटी बताया, केवल क्वालिटी। प्रभु तो सुन लेना, मैं उपवास रखता हूं सप्ताह में दो बार, अपना कमाई का दसवांश आपको देता हूं, सुन लेना प्रभु, पर देखो इसको जो मेरे बगल खड़ा है, चुंगी लेने वाला, ये पापी आदमी है, मैं सही आदमी हूं प्रभु, मेरे जैसा ये नहीं है, ये बहुत खराब है, मैं बहुत अच्छा हूं, ये बहुत गड़बड़ आदमी है। आमीन। अब आपको क्या समझ में आ रहा है? दोनों के प्रार्थना कर रहे हैं कि क्या कर रहे हैं? इतिहास लिख रहे हैं, प्रभु के सामने अपना क्या कर रहे हैं? दो लोग प्रेयर करने वाले, एक तो अपनी काबिलियत बता रहा है, अपनी क्वालिटी बता रहा है, किसके सामने? मैं ये करता हूं प्रभु, मैं ये करता हूं, मैं ये करता हूं, मैं ये करता हूं, मैं ये करता हूं, आमीन बोल के चला गया। अगला आदमी क्या कर रहा है? चुंगी लेने वाला, वो जानता है मैं पापी मनुष्य हूं। और हमारी प्रार्थना तब स्वीकार्य होती है जब प्रभु के सामने प्रायश्चित करके जाते, घुटने टेकते, प्रभु मैं पापी मनुष्य हूं, मेरे पाप क्षमा कर दे, मैं पापी मनुष्य हूं, मेरे पाप क्षमा कर दे। ये प्रार्थना कर रहा है, ये प्रार्थना है। पर फरीसी व्यक्ति कोई प्रार्थना नहीं कर रहा था, वो तो अपनी काबिलियत प्रकट कर रहा था। काबिलियत प्रभु के सामने मत दिखाओ, आप क्या करते हो, आप प्रभु के लिए क्या बोलते हो, ये मायने नहीं रखता, लेकिन आप किस किस रास्ते से होके जा रहे हो प्रभु के पास, ये मायने रखता है। अगर आप प्रायश्चित के साथ जाते हो, विश्वास के साथ जाते हो, अपने पापों का अंगीकार के साथ जाते हो, अपने आप को प्रभु के सामने कहते हो प्रभु मैं पापी मनुष्य हूं, मेरे पाप क्षमा कर दे, हाँ प्रभु आपके पाप क्षमा करेगा। उसने ये नहीं कहा प्रभु चुंगी लेने वाले के, फरीसी की तरह उसने प्रार्थना नहीं की। सुनना, दौड़, दो लोग दौड़ रहे हैं, पर प्रभु ने किसको कहा? पहला नहीं पर तो दूसरा, यही दूसरा उद्धार पाएगा, पर पहला नहीं, क्योंकि उसने केवल बखान किया, केवल अपनी काबिलियत बताई, अपने आप को कहा प्रभु मैं ये करता हूं, मैं ये करता हूं, मैं ये करता हूं। ये चीजें बताने के लिए नहीं है, ये चीजें प्रभु आपको देख रहा है, ये चीजें कभी बताई नहीं जाती। जो ये कर रहा है, मैं उपवास रखता हूं, ये बताने की चीज नहीं है। मैं अपने जीवन का प्रभु तेरे सामने बीज बोता हूं, ये दूसरों के सामने कहने की जरूरत नहीं है। सिखाने की अलग बात होती है, दूसरों को कहने की जरूरत नहीं है, प्रभु के सामने कहने की आवश्यकता नहीं है। प्रभु हमारे मन से बड़ा है। आमीन। प्रभु हमारे बड़ा है कि नहीं बड़ा है, बोल के बताइए। प्रभु हमारे मन से बड़ा है, तो ये चीज जो ये बता रहा है क्या है, सही कर रहा है? मैं ये करता हूं, दिखाइए फिर से क्या कहता है वो, हम्म, देखिएगा क्या कहता है वो, मैं सप्ताह में दो बार उपवास रखता हूं। क्या वो सही कर रहा है? किससे बात कर रहा है बोल के बताना है। प्रभु से वो कह रहा है, तो क्या ये सही कर रहा है?
आप रख रहे हो, आपको कौन जानता है, बोल के बताना है। और मैं अपनी सब कमाई का दशवांश भी देता हूं। ये वहां बोल रहा है चुंगी लेने वाले के सामने, क्या ये सही कर रहा है? और क्या करता है और क्या बोलता है, पढ़िएगा उधर और आगे। फरीसी खड़ा होकर मन में प्रार्थना करने लगा, मैं तेरा धन्यवाद करता हूं कि मैं मनुष्यों की नाई अंधेर करने वाला नहीं हूं, पर ना समझे। मनुष्यों की नाई वो अंधेर ना करने वाला और अन्यायी और व्यभिचारी नहीं हूं, इस चुंगी लेने वाले के समान नहीं हूं जो बगल खड़ा है प्रभु, मैं इसके जैसे नहीं हूं। पर इसका प्रार्थना का जो सिग्नल है वो ठीक नहीं। आप अपनी काबिलियत प्रभु के सामने प्रकट कर रहे हो कि अपन की प्रभु के सामने प्रार्थना के वास्ते गए हो। आप यहां प्रभु के सामने बैठे, आप अपने आप को ये नहीं बताना प्रभु मेरे पास दस बीघे खेत है, मेरे पास पांच बीघे खेत है, प्रभु मेरे पास ये है, मेरे पास वो है, मेरे पास वो है, मेरे पास वो है। आमीन आमीन आमीन। ये क्या आपने कुछ प्रार्थना तो नहीं किया, परंतु आपने अपना परिचय दिया। क्या दिया? प्रभु आपका परिचय जानता है, उसे बताने की जरूरत नहीं है। उसके सामने किसी मनुष्य की क्वालिटी रखना बेकार है, वो सब कुछ समझता है आपके लिए। उसको प्रार्थना में कैसे शामिल करना है, प्रार्थना के स्वरूप में कैसे बात करना चाहिए, ये चीज यहां पर हमको प्रभु सिखा रहे हैं। और चुंगी लेने वाले ने क्या कहा? सर ऊपर उठाना भी ना चाहा, और वो अपने आप को कहता है प्रभु, अपनी छाती पीट पीट कर कहता है, हे परमेश्वर मुझ पापी पर दया कर। यही तो प्रार्थना है। हम अपनी काबिलियत प्रभु के सामने बताएं तो हम अपने आप को क्या पेश कर रहे हैं कि प्रभु मैं बहुत शक्तिशाली हूं, मैं बहुत ये हूं, मैं बहुत ये हूं। यही एक बार गलती दाऊद ने किया था। वो सारे युद्ध को जीतता गया, कोई भी युद्ध वो नहीं हारा। पर याद रखना है, वो प्रभु के सामने क्या करता है, मेरी आर्मी, मेरी फौज, मेरे पास इतने जवान जवान फौज हैं, इतने लड़ाकू लोग हैं, इतने सूरवीर लोग हैं, ऐसा गिनती करने वाला दाऊद फंस जाता है। याद रखना इस बात के लिए, क्योंकि दाऊद जितने भी युद्ध लड़ा करता था परमेश्वर उसकी मदद करता था। आपके पास वीर कितने भी हों, यदि प्रभु आपकी सहायता ना करे आप हर युद्ध हार जाएंगे। समझ रहे क्या आप? प्रभु यदि मदद ना करे तो आप कहीं भी युद्ध नहीं जीत सकते हैं। और वहां दाऊद ने गलती किया। दाऊद अपने आर्मी को दिखा रहा है, ये आर्मी है मेरी, ये मेरी फौज है, इतने भी, इतने वीर ला-, दस हजार ये फौज है, पचास हजार ये फौज है, ऐसा करके वो दिखा रहा था। और इसी कारण परमेश्वर उसे कहाँ लेके गया, वो एक, वो एक समस्या में चला गया। याद रखिए, खुद पर भरोसा बाइबल सिखाती है नहीं, परमेश्वर पर भरोसा हमारे जीवन से वो का बात करेगा, वो काम करेगा। आमीन, हालेलुया।
एक बात याद रखिएगा, यहाँ पर हम जिस विषय पर चर्चा कर रहे हैं, आज हमारी दौड़ कैसे है, हम कौन से, कौन सी दौड़ दौड़ रहे हैं, किस तरीके से दौड़ रहे हैं। अभी आपने बहुत सारे लोगों ने दौड़ करके आया, अभी लगातार प्रभु के साथ समय व्यतीत किया और आपने आत्मिक, आत्मिक स्थितियों को अपने अंदर, अपने परिवारों में बलवान होने दिया। हाँ या ना? बड़ी त्याग के साथ और परमेश्वर पर बड़ा ही मन लगा करके प्रभु के साथ आप समय व्यतीत करते हुए यहाँ तक आए। ये प्रभु को बहुत अच्छा लगा। आमीन। याद रखिए, परमेश्वर अनुग्रह देने के लिए तैयार है। भरपूरी का, सामर्थ्य का, एक तेज का अनुग्रह आपकी जिंदगी में देने के लिए तैयार है यीशु के नाम में। आमीन। याद रखो कि हम जो दौड़ दौड़ रहे हैं उसमें किसी तरीके का, उस दौड़ के अंदर संसार की तमाम, अ, गुनाह की बातें और पाप की बातों को हम उस दौड़ में शामिल नहीं करेंगे। याद रखना, क्यों? क्योंकि अगर हमने अपनी दौड़ में संसार की दौड़ को शामिल किया तो हम नीचे गिरेंगे। यदि हम अपने आत्मिक दौड़ में शारीरिक दौड़ को अगर हिसाब किताब से लिया तो हम नीचे गिरेंगे। हमारी दौड़ आत्मिक है। पड़ोसी से बोलना, हमारी दौड़ आत्मिक है। कौन सी दौड़ है? हाँ, हमारी दौड़ क्या है? और इस आत्मिक दौड़ को हमें शारीरिक दौड़ नहीं बनाना, मतलब पाप की दौड़ नहीं बनाना, गुनाह की दौड़ नहीं बनाना। इसलिए यहां पर देखो, जब दो लोग प्रार्थना कर रहे हैं तो कैसे प्रार्थना कर रहे हैं? दो लोग, व्यक्तियों का प्रार्थना बिल्कुल भिन्न है। प्रभु उसे नहीं चाहता जिसने अपनी काबिलियत गिनाई, परंतु प्रभु उसे चाहता है जिसने कहा मैं पापी मनुष्य हूं, मेरे पाप। आप उसके सामने बड़े नहीं हो सकते, आप उसके सामने नम्र बनिए। हम मनुष्य हैं, हम मनुष्य अपने आप को उसके सामने बड़ा कभी ना दिखाएं। वो सर्वशक्तिमान है, वो हमें जिंदा रखते हैं, हम जिंदा हैं। वो हमें अपनी सांस दे के रखते हैं, हम चलते फिरते हैं। जिस दिन वो अपनी सांस को ले ले लेते हैं, हम मिट्टी में बदल जाते हैं। हम उसके सामने किस तरीके से पेश हों, हमें ये सीखना होगा। हालेलुया, हालेलुया। चलिए वहां पर आखिर में दिखाइएगा क्या लिखता है। आखिर में दिखाइए, चौदह आयत को दिखाइए क्या लिखता है। अठारह उसका चौदह आयत में क्या लिखा है? मैं तुमसे कहता हूं वह दूसरा नहीं परंतु यही मनुष्य धर्मी ठहराया जाकर अपने घर गया, क्योंकि जो कोई अपने आप को बड़ा बनाएगा वह छोटा किया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा बनाता है वो बड़ा किया जाएगा। आमीन। मतलब समझ रहे हैं, बड़ा बनाने का मतलब क्या हुआ जान लीजिए। अभी हमने एक व्यक्ति को देखा, वो प्रभु के सामने खड़े होकर अपने आप को क्या बना रहा था? हेलो सुनिए, क्या बना रहा था? कैसे बड़ा बना रहा था? क्या उसने प्रार्थना की? क्या उसने क्या कहा? उसने अपने अंदर की काबिलियत गिनाई। क्या गिनाई? मैं ये करता हूं प्रभु, मैं ये देता हूं आपको, मैं उपवास रखता हूं प्रभु, मैं इस व्यभिचारी के जैसा नहीं, मैं इस चुंगी लेने वाले के जैसा नहीं। तो वो जो अपनी गिनती गिना रहा था वो अपने आप को बड़ा साबित कर रहा था। और यहीं पर प्रभु लास्ट में बात को कहते हैं कि जो अपने आप को बड़ा बनाता है वो परमेश्वर के सामने क्या हो जाएगा?
छोटा हो जाएगा। तो क्या आपको छोटा बनना है प्रभु के सामने? क्या प्रभु के सामने बड़ा बनना है? आमीन। मतलब प्रभु हमारे हाथ को पकड़े, प्रभु अपना आत्मिक दर्शन से हमें भरे, प्रभु हमें प्रेम करें, इसलिए उसके सामने हमें आत्मिक दशा में जाना है। आमीन। इसलिए याद रखिए, जितने भी सेवक होते हैं, साथ में काम करने वाले, प्रार्थना करने वाले, अभी हम आते ही आ, आपको कुछ बता रहे थे कि हमें अपनी ज़िंदगी में किस तरीके से आ, उस परमेश्वर के आत्मा के अनुसार जीने के लिए, आत्मिक गति को बलवंत करने के लिए प्रभु आपको किस तरीके से उस दौड़ में लेके जाना चाहता है। याद रखना है कि इस दुनिया में बहुत सारे लोग कई तरीके से दौड़ते हैं। मसीही विश्वास करने वाले भी कई तरीके से विश्वास करते हैं, किसी को कैसा विश्वास है, किसी को कैसा विश्वास है। पर यहाँ देखिए, क्या हम कहीं फरीसी की तरह प्रार्थना तो नहीं कर रहे हैं? हमारी प्रार्थना फरीसी की जैसे तो नहीं है। हम इसको ध्यान से सुनना है, हमारी प्रार्थना कब स्वीकार्य होती है। अपने आप को दीन किया कि नहीं, अपने आप को प्रभु के सामने सही किया कि नहीं। याद रखना, हमें ये गिनती नहीं गिनाना, प्रभु मैंने तेरे लिए ये किया है, मैंने तेरे लिए ये किया है, ये चीज कहने की जरूरत नहीं है। बाइबल कहती है कि जब तू उपवास के साथ रहा तो इसे ढोल मत बजा भाई कि मैं उपवास के साथ जी रहा हूं। अपने आप को यह साबित मत कर कि मैं उपवास के साथ हूं, लोग मुझे जान लें। ये जरूरत नहीं आपको किसी को बताना। पर वो व्यक्ति क्या कर रहा है अभी? ओ जी प्रभु, मैं सप्ताह में कितनी बार, कौन प्रार्थना कर रहा है भाई? बोल के बताना है। फरीसी क्या कर रहा है? मैं सप्ताह में उपवास रखता हूं और अपनी कमाई का, ओ प्रभु, और ये देखो जो मेरे बगल है ये पापी मनुष्य है। ये खुद ही कौन, कौन बोल रहा है? फरीसी। क्या ये इसकी प्रार्थनाएं हैं? जरा बोल के बताइए भाई। आप जो करते हैं वो आपका फल है, सुनना जरा। और फल कभी ये नहीं कहता कि मैं ये हूं, मैं ये हूं। आप अपनी बड़ाई करना पागलपन है। आप अपनी ही बड़ाई करें, ये तो बाइबल कहता है ये मूर्खता है। पर हाँ, आपकी बड़ाई कोई दूसरा करे या परमेश्वर आपकी बड़ाई करे, ये आपकी बड़ी महानता है। आमीन। अब चुंगी लेने वाले की बड़ाई किसने किया? परमेश्वर ने। पर उस व्यक्ति की बड़ाई परमेश्वर ने नहीं किया। बोला वो नहीं, परंतु यही व्यक्ति धर्मी ठहराया जाएगा, यही व्यक्ति धर्मी के लिस्ट में आएगा, यही व्यक्ति धर्मी है, वो व्यक्ति धर्मी नहीं है। कभी धर्मी अपनी बड़ाई नहीं करता, ओ जी मैं ये हूं, मैं ऐसा हूं, मैं ऐसा हूं। नो, आपकी भक्ति जो कुछ आपके जीवन में भक्ति में तरीके से आता है उसे दूसरों के सामने चिल्लाने की जरूरत।
नहीं है। जो आप करते हैं उसे आपको चिल्लाने की आवश्यकता नहीं है। मैं उपवास रखता हूं, मैं ये करता हूं प्रभु के लिए, मैं ये करता हूं। नो, वो एक फल है जो आपके अंदर है, वो प्रभु देखता है। हमारी ये भक्ति ग्रहण योग्य नहीं, परंतु हाँ, अगर हम प्रभु के सामने जाते तो हमारी दशा क्या होनी चाहिए? नम्रता की दशा, प्रायश्चित की दशा, माफी की दशा, क्योंकि वो परमेश्वर है। उदाहरण के लिए आप जिला अधिकारी के सामने जा रहे हैं, आपको कुछ, आपको कुछ प्राप्त करना है, तो आप बड़े अधिकारी के सामने जा रहे हैं, तो उनके सामने जाने के बाद आप अपनी काबिलियत आप ही बोले जा रहे हो, ओ जी ऐसा है, मैं ऐसा कर लिया, वैसा कर लिया। अधिकारी बोलेगा मैं तेरे लिए कुछ नहीं कर सकता, वो तुरंत बोल देगा। क्यों बोल देगा वो? क्योंकि वो समझ जाएगा तुम कैसा व्यक्ति हो। हम जब अधिकारी के सामने, जो अधिकार युक्त व्यक्ति होता है, उसे हमें कुछ भी उसके अधिकार का प्रयोग लाभ के लिए अपनी जिंदगी में पाना है तो उसके सामने नम्र दशा में जाना चाहिए कि नहीं? अपने आप को नम्र दशा में उस अधिकारी के सामने जाना चाहिए कि नहीं? अपनी अर्जी को, अपनी प्रार्थना पत्र को बड़े ही, आ, नम्रता के साथ उसके सामने देना चाहिए कि नहीं? जब आप नम्रता पूर्वक अपनी प्रार्थना पत्र को, अपनी अर्जी को प्रभु के सामने, उस, उस अधिकारी के सामने आप दोगे, वो अधिकारी आपके लिए काम करेगा। ना भी इच्छा रहेगा तब भी आपके लिए काम करेगा, क्योंकि आपकी प्रेजेंटेशन, आपकी जो आप उसके सामने जाने का जो आपका तरीका है वो बेहतर होना चाहिए। तो बोलेगा चलो किसी के नहीं परंतु इसका कर देते, क्योंकि ये बड़े ही अच्छे तरीके से मेरे सामने आया है। हालेलुया। बात समझ रहे हैं कि नहीं? उदाहरण के लिए जब आप कोर्ट में आपको एक केस फाइल करते हैं, पीआईएल दाखिल करते हैं, जब आप कोर्ट में जाते हैं और अपना पीआईएल दाखिल करते हैं, अपना केस वहां पर सुनवाई के लिए देते हैं, तो आपकी पीआईएल में क्या लिखा है, आपने किस तरीके से प्रार्थना रिक्वेस्ट तैयार की है कि जस्टिस उसको अच्छा से पढ़कर समझ ले, आपकी भावनाओं को जान ले, आपके दुखों को, समस्याओं को जान ले और उस पर एक डिसीजन दे। अगर आपने सही रीति से उसमें आपने सही उल्लेख नहीं किया है तो वो आपके लिए निर्णय नहीं दे पाता है, फिर वो खारिज कर देता है, फिर या उसे बाद में सुनने के लिए कह देता है या सुनता ही नहीं है। लेकिन जब आप सही रीति से सही विषय पर आप उसको बना के लेके जाते हो कोर्ट में, तो वो उस चीज़ को देखता है कि हाँ ये चीज़ सही है और इसमें दम है। हालेलुया। याद रखो, आप अपनी अर्जी उसी तरह प्रभु के सामने कैसे आप लेके आते हैं, कठोर मन के साथ प्रभु के सामने आए और आप दूसरों को बोल रहे हो ये ठीक नहीं है, मैं ठीक हूं, ये गलत है, मैं सही हूं, ये नहीं करता, मैं करता हूं, तो आप दूसरों को जज कर रहे हैं, दूसरों का न्याय कर रहे हैं, ये ठीक नहीं है। मनुष्य, एक मनुष्य दूसरे मनुष्य का सिंपली साधारण व्यक्ति जो अधिकार में उनके लिए नहीं, लेकिन आप हमें क्या करना है, एक व्यक्ति हम भी है, एक व्यक्ति अगला भी हो, जो कि दूसरों को जजमेंट करने के लिए एक जगह होती है। आप ही जज क्यों कर रहे हो? जब प्रभु के सामने दोनों गए हाजिर हुए हैं तो वहां पर देखिएगा वो फरीसी उस चुंगी लेने वाले का जज कर रहा है, मतलब न्याय कर रहा है। कर रहा है कि नहीं कर रहा है? वो क्या कहता है दिखाइए उसको, क्या लिखा, इस चुंगी लेने वाले के समान मैं नहीं हूं। वहां पर यही लिखा, लिखा ना इस चुंगी लेने वाले के समान हूं। इसका मतलब क्या है कि चुंगी लेने वाला बुरा है, मैं क्या हूं? मैं बहुत अच्छा हूं। आप परमेश्वर के मंदिर में जब आते हैं तो आपकी प्रार्थना करने का जो तरीका है, दूसरों को नहीं देखना, आप किस तरीके से अपने आप को प्रभु के लिए तैयार करते हो, आप किस तरीके से तैयार हो रहे हो प्रभु के सामने, क्योंकि प्रतिफल देने वाला तो परमेश्वर है। उसके सामने यदि सही याचिका लेकर आप जाओगे, आओगे, तो वो आपकी याचिकाओं को, प्रार्थनाओं को सुनता है। आमीन। और देखिए यहां पर उसने उस फरीसी की प्रेयर नहीं सुनी, पर किसकी प्रार्थना सुनी? तेजी में बताइए। चुंगी लेने वाले की प्रार्थना कैसी थी? नम्रता के साथ थी कि नहीं? दीनता के साथ थी कि नहीं? वो अपने आप को आते ही क्या बोल दिया? उसको पता है कि मैंने गलती किया है। चुंगी लेने वाला है, लफड़ा किया होगा कहीं, उसको पता है कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है, इसलिए वो अपने पापों का प्रायश्चित के साथ प्रभु के सामने आता है, प्रभु मेरे पाप क्षमा कर दे। क्योंकि आपके, आपके पाप यदि माफ नहीं हुए, क्षमा नहीं हुए, तो सब कुछ वहां गड़बड़ हो रहा है। लेकिन जब वो प्रभु के सामने गया तो अपनी जिंदगी की शुरुआत उसने कैसे की? हे प्रभु मुझ पापी पर क्या कर, मुझ पापी पर दया कर, मतलब अपने पापों की क्षमा ले ली उसने। जब क्षमा हो गया तो yeshu mashi के लहू से वो शुद्ध हो गया।
चर्च की सभी प्रार्थनाओं को और परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग सुनने के लिए और अपडेट्स को जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि जब भी लाइव प्रार्थना हो तो सबसे पहले आप देख सकें।